आज इस वीडियो में Tector Hydraulic के ऐसे hidden features के बारे में बताने वाला हूँ जिसे company भी नहीं बताती साथ ही मैं खुद भी बोलता हूँ कि 99% किसानों को ये features के बारे में मालूम भी नहीं होगा Tector का सबसे important part होता है hydraulic Hydraulic को समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है Tector को चलाने से ज़्यादा hydraulic समझना ज़्यादा जरूरी है किसान भाईयो Tector के hydraulic में एक ऐसर sensor लगाया जाता है जिसे कहा जाता है ADDC अब ये actual में ADDC क्या है और इसे hydraulic में किस तरीके से इस्तिमाल किया जाता है ध्यान से समझिए मैं धीरज कुमार आप देख रहे हैं इंडिया मोटर कार किसान भाईयो जब भी हम कोई भी implement यूज करते हैं चाहे वो cultivator हो रोटवेटर हो या Tector जो है बहुत से implement चलाने में सक्षम होता है तो एक समाज जोताई या मताई के लिए हम जो implement यूज करते हैं उसमें यूज किया जाता है ADDC को ADDC एक ऐसा smart technology है जो Tector के बहतर performance को निकाल के देने में मदद करता है अब पहले आप ये समझे कि जब भी हम कोई भी Tector में implement लगाते हैं तो वो किस तरीके से काम करता है जैसे आप ये PC lever को अगर मैं उठाता हूँ तो hydraulic उपर आ जाता है और जैसे इसे मैं नीचे करता हूँ तो hydraulic जो है वो नीचे आ जाता है ये आप जानते ही होंगे लेकिन अब इसमें ADDC कहां पर है आप ध्यान से समझे इसके लिए मैं एक आदमी को बुला लेता हूँ जो इसके hydraulic में वजन का काम करगा क्योंकि अभी हमारे पास implement नहीं है तो जैसे ही इसमें आदमी खड़ा हो जाता है ये अपने idle position में पहुच गया है hydraulic अब आप समझे जैसे मैं link pin को इसमें pressure डालता हूँ ADDC पे तो ये क्या होगा आप देख सकते हैं आदमी का भी वजन को ये उपर उठाना सुरू कर दिया है और जैसे मैं छोड़ता हूँ तो अपने idle position में जिसमें आपने DC lever में set करके रखा है वो वहाँ पे पहुच जाता है और जैसे वापस मैं इसे खिशता हूँ तो वो फिर से implement को उठा देता है अधिकतर किसान गलती करते हैं कि वो PC DC lever को जो है अपने हाथ में रखकर उसे हमेसे टेक्टर को चलाता है जिससे कि उसमें hydraulic को damage करता और साथ ही आपके implement को भी खराब करता है और इसके अलावा किसान भाई अगर आप ध्यान सी से समझेंगे ये जो system है ADDCG से कहा जाता है ये बहुत ही ज्यादा smart होता है और second भर के भी चौथाई हिससे में काम करता है मतलब second भर तो बहुत बड़ा duration हो गया ये पल भर में अगर आपके आँख के सामने कोई भी इस तरीके से कोई सामने कोई सार पची जाता है तो आपका आँख कितना जल्दी बंद हो जाता है उसे direction देनी क्या हो सकते नहीं पड़ती उसी तरीके से ये भी ADDC lever काम करता है इसकी full form का अगर मैं बता दूँ तो automatic drop and depth control इसे कहा जाता है जिससे कि ये बहुत ही smartly तरीके से टेक्टर को hydraulic system को बना देता है तो ये जानकारी आपको कैसे लगा नीचे comment करके बताना और टेक्टर की छोटी छोटी चीजों को जानने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें और किसान भाई ये जो features है आप अपने भी टेक्टर म महत करना अगर ये हो जाता है तो चैनल को subscribe करना ऐसी छोटी जानकारी आपको हमीसा मिलते रहेगी फिर मिलते हैं next video के साथ तब तब के लिए जय हिन जय भारत